अस्सलाम वालेकुम viewers, welcome back to Uzma Rizwan kitchen. आज मैं बना रही हूँ चिकन scotch egg. सर्दियों की ख़ास डिश है, बहुत टेस्टी बनती है। वीडियो को लाइक लाजमी कीजिएगा। एक पाव चिकन का कीमा लिया है, आप मटन या बीफ का भी ले सकते हैं। मैंने तीन अंडों के हिसाब से कीमा लिया है। अगर आप ज़्यादा अंडों का बनाना चाहते हैं तो आप कीमे की क्वांटिटी बढ़ा लें। नमक हाफ़ टी स्पून, कुटी काली मिर्च हाफ़ टी स्पून, पाँच लहसुन के जवे, इनको मैंने चॉप कर लिया है। ग्रीन प्याज two tablespoon, mustard paste one teaspoon. अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे। तीन अंडे लिए हैं, इनको बॉईल कर लेंगे। पानी में जब उबाल आ जाए अंडे ऐड करेंगे। मीडियम फ्लेम पर छः मिनट बॉईल करना है। मैंने इनको हाफ़ बॉईल करना है, आप फुल भी कर सकते हैं। छः मिनट हो गए हैं, अंडों को निकाल लेते हैं। ठंडे पानी में ऐड करेंगे। ठंडे पानी में छिलका आसानी से उतर जाएगा। अंडों के छिलके उतार लेंगे। ये देखें कितनी आसानी से छिलका उतर रहा है। जैसे कि मैंने इनको हाफ़ बॉयल किया है, अगर मैं नॉर्मल पानी में इनको रखती तो छिलका इतनी आसानी से नहीं उतरना था। अब देखें कितनी आसानी से उतर रहा है। सारे अंडों के छिलके उतार लिए हैं। ये देखें कितना सॉफ्ट है। एक अंडा अच्छी तरह से फेंट लेंगे। हस्बे ज़रूरत ब्रेड क्रम्स और मैदा लेंगे। कीमा आपने इतना लेना है जिसमें अंडा अच्छी तरह से कवर हो जाए। इस तरह से आपने पहले हाथ पर फैला लेना है। boiled egg को हल्का सा मैदा लगा लें। अंडे पर इस तरह से कीमा चढ़ा दें। अगर ज़रूरत पड़े तो हाथों को हल्का सा ऑयल या फिर पानी लगा लें। मैंने हाथों को हल्का सा पानी लगाया है, ये देखें आसानी से हो गया है। ये देखें प्यारा सा बॉल बन गया है। अब इसको पहले मैदा लगाएंगे। अब इसको अंडे में डिप करेंगे। ब्रेड क्रम्स अगर बॉल में डालकर इस तरह से लगाएंगे तो आसानी से लग जाएगा। तीनों अंडों की मैंने अच्छी तरह से कोटिंग कर ली है। अब इनको फ्राई कर लेते हैं। ऑयल मीडियम गर्म होना चाहिए, ज़्यादा गर्म ना हो। ऑयल में डालकर फ्लेम थोड़ी लो कर दें ताकि अंदर तक अच्छी तरह से पक जाए, क्योंकि अगर ऑयल ज़्यादा गर्म होगा ये ऊपर से पक जाएगा, अंदर से कच्चा रह जाएगा। तकरीबन चार से पाँच मिनट लगेंगे इसको फ्राई होने में। चिकन scotch egg रेडी है। ये देखें कितना प्यारा कलर है।
अब मैं काट कर आपको अंदर से दिखाती हूँ। ये देखें कितनी प्यारी लुक है। अब इनको डिश आउट कर लेते हैं। जितने ये देखने में खूबसूरत लग रहे हैं, खाने में भी ये बहुत टेस्टी बनते हैं। अंडों के ऊपर हल्का सा नमक और काली मिर्च स्प्रेड कर देंगे। लाजमी ट्राई कीजिएगा और फीडबैक लाजमी दें कि आपको मेरी आज की रेसिपी कैसी लगी। दुआओं में याद रखिएगा। आपके कीमती वक्त का बहुत बहुत शुक्रिया। अल्लाह हाफिज़।